Unit of thermal conductivity. अब thermal conductivity क्या चीज होती है यार, ठीक है, thermal conductivity क्या चीज होती है और कहाँ आती है, ठीक है। तो आप याद करो कि हीट में पढ़े होगे, ट्रांसमिशन ऑफ हीट पढ़े होगे कि अगर कोई कंडक्टर है, कंडक्शन होता है, यहाँ से मैं हीट देता हूँ तो कंडक्शन मेटल है तो इसमें हीट ट्रांसफर होगी with the help of conduction. तो rate of flow of heat, कितना फास्ट हीट जा रही है, rate of flow of heat delta Q upon delta T, rate of flow is equal to K A delta theta upon delta L, ठीक है, ये पढ़ के आए हो, K L delta theta upon, where K is the constant, A is the area of cross section और delta theta and delta L is the difference between the two surface. यहाँ पे जो दो सरफेस है इनके बीच का टेम्परेचर और ये डेल्टा एल लेंथ, ठीक है। तो इस क्रॉस सेक्शन में, इस क्रॉस सेक्शन से कितनी फास्ट हीट फ्लो हो रही है उसका एक्सप्रेशन पढ़े हैं हम लोग। तो यहां से के जो मिलेगा, अब that is, ये इसकी यूनिट क्या होगी, देखो this is the actually rate of doing work, energy upon time या वर्क अपॉन टाइम, ठीक है। इसकी यूनिट क्या हो जाएगी, वॉट हो जाएगी, ठीक है। तो के की जो यूनिट आ जाएगी watt, that is delta L length और ए और डेल्टा थीटा, ठीक है। अब ये एक लेंथ मीटर, लेंथ में मीटर, एक मीटर स्क्वायर है और इसकी यूनिट मीटर, तो एक मीटर ने एक मीटर को और इसका आ जाएगा केल्विन, मतलब यह आ जाएगा watt per metre kelvin per kelvin, watt per metre per kelvin, ठीक है। आता ना, ये आसान क्वेश्चन था, यूनिट लिखना था।